नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक फाइनेंस सेक्टर के बारे में, जिसका नाम है Sbi card. तो SBI card जो कंपनीज है वो एक्चुअली फाइनेंस सेक्टर के ऊपर भी काम करते हैं, साथ ही साथ फाइनेंस के जो इतने सारे debit card, ATM card, credit card, मतलब जितने सारे कार्ड्स हैं तो उसके ऊपर भी इसका ज़्यादातर बिजनेस है और इसका उप-, इसके ऊपर ही इस कंपनी का फ़ायदा होता है। तो SBI का सब्सिडरी कंपनी SBI card है और इसका पेरेंट कंपनी है SBI, मतलब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो इस कंपनी के आज के दिन आ, एक अच्छा खासा गुड न्यूज़ आया है, तो उसी के बारे में यहाँ पे बताऊंगा। तो सारी जानकारी यहाँ पे आप ज़रूर देखना। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं यही कहूँगा, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल भी कर दीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information चाहिए तो ज़रूर इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। देखिए, पहले ही मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा था वो है SBI card. Totally financial service company है, ऑब्वियसली एक एनबीएफसी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल सेक्टर है। तो SBI जो कार्ड है वो टोटली इसका जो काम है एक्चुअली SBI card का पेमेंट सर्विस का काम है। और इसका जो मेन पेरेंट कंपनी है यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इसका पेरेंट कंपनी है, मतलब पेरेंट जो ऑर्गेनाइजेशन है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। मैं पहले आपको बता चुका हूँ। और कंपनी का टर्नओवर एक बार देख लीजिए, कंपनी का टोटल जो रेवेन्यू है वो 7200 करोड़ का रेवेन्यू है। तो कंपनी 1998 से स्टार्ट हुआ है, मतलब इस सेक्टर का स्टार्ट हुआ है। SBI बहुत पुराना है, मगर इस SBI card का कंपनी जो सेक्टर है इस कंपनी का स्टार्ट हुआ था 1998 से, मगर इस कंपनी हाल ही में फ़िलहाल Stock Market में लिस्टिंग हुआ है और शुरू से ही एक आ, अच्छा खासा एक अप्स एंड डाउन लेके कंपनी काम कर रहे हैं। मगर कंपनी लार्ज कैप कंपनी है, 1 लाख करोड़ इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है, ज़बरदस्त कंपनी है। इसके ऊपर आप फ्यूचर के लिए आपको एक पोटेंशियल मिल सकता है, उसके बारे में भी आपको मैं डिटेल्स में समझाऊंगा। वीडियो को पूरा देखना, नहीं तो बहुत कुछ आप मिस कर जाओगे। तो ये तो चार्ट पैटर्न था। चार्ट पैटर्न का आज के दिन आपको पॉजिटिव में देखने को मिलेगा, आ, करीबन 1 पॉइंट का और 2 पॉइंट का है पॉजिटिव। तो देखिए ये जो पॉजिटिव है ये ही काफ़ी है, क्योंकि आज के दिन करीबन 2% से ज़्यादा यहाँ पे Nifty का गिरावट हुआ था। तो उससे भी देखिए फाइनेंस सेक्टर में आज गिरावट नहीं हुआ, फाइनेंस सेक्टर में गिरावट जरूर हुआ, मगर SBI card और बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व, इसको देखेंगे तो आपको उतना अच्छा खासा गिरावट देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इसका रिजल्ट था और रिजल्ट धम मतलब धमाकेदार हुआ, अच्छा खासा हुआ, उसी का परफॉर्मेंस यहाँ पे आपको देखने को मिला। और कल भी इसके ऊपर आपको एक रैली देखने को मिल सकता है। तो फिर भी देखिए मार्केट के ऊपर डिपेंड करते हैं, मार्केट कल कैसे रिएक्ट करते हैं उसके ऊपर ही इस सारे सेक्टर चलते हैं। तो मार्केट के ऊपर डिपेंड करेंगे कल क्या होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का आ, मैं रिजल्ट के ऊपर पहले आपको दिखा दूँ, उसके बाद सारी जानकारी यहाँ पे देने वाला हूँ। तो मैं पहले आपको रिजल्ट के ऊपर लेके आया हूँ। यहाँ पे देखिए टोटली करोड़ों में फिगर दिया गया है, आप देख सकते हैं इस फिगर को। टोटल जो कंपनी रेवेन्यू कमाए है, टोटल रेवेन्यू जो कंपनी ने यहाँ पे कमाए है, मतलब टोटल जो इनकम कमाए है कंपनी ने, वहाँ पे बात करूँ तो करीबन करीबन यहाँ पे देख सकते हैं 2695 करोड़। पिछले क्वार्टर में था 2450 करोड़, पिछले सालों में था 2500 करोड़। मतलब यहाँ पे दोनों ही कंपैरिजन में देखा जाए, दोनों ही सेक्टर से, मतलब दोनों ही क्वार्टर से यहाँ पे एक पॉजिटिव सिंबल आ चुके हैं। देखिए आपको हमेशा मैं आपको एक सिंबल के बारे में बताता हूँ, पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। देखिए आपको कोई भी स्टॉक में खरीदारी करना है तो उसके ऊपर थोड़ा सा जानकारी जरूर रखना चाहिए, हर क्वार्टर का एक बार रिजल्ट और परफॉर्मेंस देखना चाहिए। देखिए कोई भी न्यूज़ आ जाता है तो वो उस न्यूज़ के ऊपर आपको जानकारी होना चाहिए, क्योंकि न्यूज़ कि, किस तरीके का न्यूज़ है, इंटरनली प्रॉब्लम है कि एक्सटर्नल। एक्सटर्नल प्रॉब्लम है तो कंपनी में कुछ दिक्कत नहीं होगा, कुछ गिरावट होंगे फिर से वो कंपनी खड़ा हो जाएगा। मगर इंटरनली प्रॉब्लम है तो आप उस कंपनी में इंटरनली प्रॉब्लम कितना गहरा है उसको देखने के बाद ही आपको उस कंपनी से निकल जाना बेहतर होगा। तो देखिए इस कंपनी के बारे में बात करूँ तो इस यहाँ पे अच्छा खासा इनकम किया है। तो टोटल एक्सपेंस के बारे में बात करूँ, कंपनी ने एक्सपेंस भी किया है करीबन 2200 करोड़, पिछले क्वार्टर में 2040 करोड़ और पिछले साल में 2230 करोड़। तो यहाँ पे एक्सपेंस मुझे जिस तरीके से दिख रहा है, मुझे एक्सपेंस थोड़ा सा कम दिख रहा है इनकम के तुलना से और पिछले क्वार्टर के तुलना से, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल टैक्स पे किया कंपनी ने, टैक्स पे करने के बाद कंपनी के हाथ में जो प्रॉफिट आया, यहाँ पे देखिए टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, मतलब जितने सारे टैक्सेस है, जितने सारे पेमेंट है, उसको पेमेंट करने के बाद कंपनी के हाथ में जो प्रॉफिट है उस प्रॉफिट को आपको देखना चाहिए। कंपनी करीबन 349 करोड़ का प्रॉफिट किया, पिछले क्वार्टर में था 301 करोड़, पिछले सालों में था 204 करोड़। तो यहाँ पे एक अच्छा खासा ज़बरदस्त जंप देखने को मिला। तो इस जंप के पीछे ये आज ही के दिन यहाँ पे पॉजिटिव में मार्केट बंद हुआ। कल के दिन इस कंपनी में एक अच्छा खासा तेजी आपको देखने को मिल सकता है अगर मार्केट पॉजिटिव में ओपन हुआ तो। तो देखिए कंपनी के बारे में बात करूँ, कंपनी का जो परफॉर्मेंस है पिछले क्वार्टर से कंपैरिजन करूँ तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस मुझे देखने को मिला, मगर पिछले सालों से कंपैरिजन करूँ तो एक थोड़ा सा पॉजिटिव देखने को मिला। करीबन करीबन 48 करोड़ ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट कमाया, उतना खास भी यहाँ पे नहीं लगा, फिर भी देखिए पॉजिटिव ऑब्वियसली है, 48 8 करोड़ भी कम नहीं होते हैं। तो कंपनी के ईपीएस के बारे में बात करूँ तो कंपनी 3.67 रुपीज़ का ईपीएस है और पिछले क्वार्टर में था 3.24 और पिछले सालों में था 2.20। तो यहाँ पे ईपीएस में ज़बरदस्त यहाँ पे अपटेन आपको देखने को मिला।
तो सारी जानकारी यहाँ पे आपको तो सारी जानकारी यहाँ पे आपको मिल चुका है। और आपको इस कंपनी का सेगमेंट वाइज बारे में बात करूँ तो अच्छा खासा ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी मुझे ज़बरदस्त लगता है क्योंकि कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन देखिए वन लैक्स करोड़ का यहाँ पे टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन है। तो कंपनी का पीए रेशियो मुझे थोड़ा सा हाई लगा, थोड़ा सा नहीं बहुत हाई लगा, 120 क्रॉस कर चुके हैं, जिसका पीए रेशियो हमेशा आ, मतलब एक अकाउंट्स के हिसाब से टेन से थर्टी के अंदर होना चाहिए। और इसका बुक वैल्यू देखिए सिक्सटी सिक्स रुपीज़ अभी इसका बुक वैल्यू है। और इसका देखिए कंपनी अभी तक डिविडेंड नहीं दिया क्योंकि कंपनी हाल ही में लिस्टिंग हुआ है और उतना अच्छा खासा अभी तक इसका परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला। देखिए परफॉर्मेंस ठीक ठाक है मगर डिविडेंड अभी देने का मौका नहीं मिला। तो यहाँ पे देखिए कंपनी का रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड देखिए टेन परसेंट है और रिटर्न ऑफ इक्विटी 16.9 परसेंट है। तो रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड मुझे थोड़ा सा वीक लगा और रिटर्न ऑफ इक्विटी थोड़ा सा वीक का हाई लेवल लगा। तो यहाँ पे फेस वैल्यू की बात करूँ, कंपनी अभी भी स्प्लिट नहीं किया, दस रुपये इसका फेस वैल्यू है। कंपनी का प्राइस रेंज देखिए 1100 अभी चल रहा है। कंपनी का हाई था 1165 और लो था 770। ये जो हाई और लो है ये टोटली 52 वीक का, मतलब आज से थर्टी फाइव थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव मतलब एक साल के अंदर इसका लो था सेवन हंड्रेड सेवेंटी और एक साल के अंदर इसका हाई हुआ 1165। तो कंपनी का परफॉर्मेंस के बारे में और कुछ कहूँ, यहाँ पे सबसे पहले एक बार उसका कॉम्पिटिटर देख लीजिए। मैं सबसे पहले यहाँ पे आपको दिखाना चाहता हूँ कंपनी थर्ड पोजीशन में है इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से। जितने सारे एन एन बी एफ सी है, जितने सारे एन बी एफ सी में एक बार लिखना चाहता हूँ, जितने सारे एन बी एफ सी है मतलब जितने सारे नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल सेक्टर है, उसमें से नंबर थर्ड पोजीशन में कंपनी का रैंकिंग है उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से। उससे पहले जो दोनों कंपनी है उसके ऊपर तो मैं वीडियो बना चुका हूँ, उसका रिजल्ट भी ज़बरदस्त हुआ है। उसके बारे में आप देखना चाहते हैं तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से आप चेकआउट करिए। और एक इस कंपनी के बारे में और भी डेटा दिखाओ तो आपको एक बार साल भर के डेटा दिखा देता हूँ। कंपनी साल भर में जिस तरीके से परफॉर्मेंस किया उसके बारे में देखना चाहिए। कंपनी 2014 में 200 करोड़, मतलब मान के चलिए 300 करोड़, यहाँ पे 267 करोड़, उसके बाद 280 करोड़। देखिए धीरे धीरे कंपनी का ग्रोथ हो रहा है। 2019 में तो 865 करोड़ कंपनी ने यहाँ पे प्रॉफिट किया। 2020 मतलब इस साल में कोरोना के सिचुएशन के सालों में 1200 करोड़ का प्रॉफिट किया। मतलब जिस टाइम में ख़राब होना था उस टाइम में अच्छा हुआ, क्योंकि उस टाइम में ज़्यादातर नेट बैंकिंग, ज़्यादातर ऑनलाइन बैंकिंग, ज़्यादातर पेमेंट कार्ड बैंकिंग से ही ज़्यादातर पैसा ट्रांजैक्शन हुआ, मतलब रुपया ट्रांजैक्शन हुआ, तो इसलिए इस कंपनी को ज़्यादातर फ़ायदा मिला। तो उसके बाद 2021 में भी 985 करोड़ का टोटल प्रॉफिट हुआ। तो एक साल के अंदर आपको देखा जाए तो 896 करोड़ का प्रॉफिट। तो हर साल में आपको धीरे धीरे कंपनी का ग्रोथ जरूर यहाँ पे दिख रहा है।
तो कंपनी का सी सेल्स ग्रोथ मुझे ठीक ठाक लगा और प्रॉफिट ग्रोथ भी ठीक ठाक है, मगर सिर्फ टी टी एम में मतलब टी टी एम मतलब आपको एक साल के अंदर, मतलब आज से एक साल के अंदर, मतलब आज चल रहे मान के चलिए नवंबर फर्स्ट से टू ट्वेंटी ट्वेंटी नवंबर तक, उस, उस एक साल के अंदर कंपनी का टी टी एम थोड़ा सा वीक हुआ प्रॉफिट ग्रोथ में। और सी ए जी आर परसेंटेज देखिए एक साल का भी कंपनी लिस्टिंग हुआ है तो 41% का रिटर्न यहाँ पे दिया, अच्छा खासा रिटर्न है। और यहाँ पे देखिए रिटर्न ऑफ इक्विटी भी यहाँ पे कंपनी का अच्छा खासा मुझे देखने को मिला। कंपनी का प्रोमोटर के बारे में बात करूँ, मतलब जितने सारे होल्डर है शेयर होल्डर, उसमें उसके बारे में बात करूँ, देखिए प्रोमोटर यहाँ पे ज़बरदस्त माल उठा के रखा है 69.37%। एफ I S या फिर एफ I S भी देख लीजिए, करीबन करीबन यहाँ पे अच्छा खासा यहाँ पे माल उठा के रखा है। तो प्रोमोटर और एफ I S दोनों ही अच्छा खासा माल उठा के रखा है 13%। और यहाँ पे डी एस भी देख लीजिए nine point seven one percent और पब्लिक भी यहाँ पे eight point seven point eight six percent. तो ओवरऑल देखा जाए सबके पास अच्छा खासा यहाँ पे हिस्सेदारी है। तो कंपनी के बारे में एक बात मैं आपको जरूर कहूँगा, कंपनी का मैक्सिमम चार्ट पैटर्न पहले दिखा दूँ। देखिए कंपनी में पहले जो मार्केट ओपन हुआ तो गैप अप हुआ, ऑब्वियसली प्रॉफिट में ओपन हुआ, उसके बाद एक सडन डाउन दिखाया, उसके बाद फिर से ज़बरदस्त गिरावट आया। तो इस जो गिरावट है वो टोटली कोरोना के फास्ट लॉकडाउन के सिचुएशन से पहले ही इस कंपनी लिस्टिंग हुआ था। तो उसके बाद कंपनी में एक ज़बरदस्त गिरावट यहाँ पे देखने को मिला, क्योंकि उसके बाद कंपनी धीरे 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 यहाँ पे परफॉर्मेंस अच्छा खासा आपको दिखा रहा है। देखिए कंपनी अभी भी दिख रहा है मुझे साइड बेसिस चल रहा है, मतलब एक साइड बेसिस पैटर्न चल रहा है। जब तक इस पैटर्न से बाहर नहीं निकलते तब तक इसमें रैली नहीं आपको देखने को मिलेगा। मगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से बात करूँ तो कंपनी में बहुत पोटेंशियल है। फ्यूचर में net banking, debit card, credit card से ज़्यादातर ट्रांजेक्शन होने वाला है। तो एनबीएफसी सेक्टर में ये जो मार्केट लीडर के थर्ड नंबर पोजीशन में इस कंपनी का रैंकिंग आता है, इस कंपनी के ऊपर आपको जरूर फोकस होना चाहिए। तो सारे डेटा में आपको एक एडुकेशन पर्पस में दिया, तो इस डेटा को आप फॉलो करिए। उसके बाद आपको आपको लगे कि इस स्टॉक में निवेश करना चाहिए तो आप जरूर निवेश कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों को तो शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।